Hello students, welcome once again to English classes UP board. आज हम इस वीडियो में स्टडी कर रहे हैं क्लास 10th की Poem the trees. इस पोएम की पोएट हैं एड्रिनी रिच। ये एक अमेरिकन पोएट थी। इस पोएम में ट्रीज से रिलेटेड एक अलग ही विचार इस पोएटेस ने प्रेजेंट किया है। पोएम स्टार्ट करने से पहले यहाँ एक लाइन दी गई है जिसे हम रीड करते हैं। Can there be a forest without trees? क्या पेड़ों के बिना जंगल हो सकते हैं? Where are the trees in this poem? इस कविता में पेड़ कहाँ हैं? And where do they go? और वे कहाँ जाते हैं? इन सभी क्वेश्चंस के आंसर हमें इस पोएम से मिल जाएंगे। और सेकेंडली स्टूडेंट्स, ये क्वेश्चन एग्जाम में भी पूछा जा सकता है कि पोएम में पेड़ कहाँ हैं और वे कहाँ जा रहे हैं। तो आप पोएम को ध्यान से सुने और इसको हिंदी मीनिंग के साथ समझिए। पोएम स्टार्ट होती है यहाँ से, the trees inside are moving out into the forest. पेड़ इनसाइड अंदर हैं, आर मूविंग आउट बाहर जा रहे हैं, इनटू the forest जंगल में। It means पेड़ घरों के अंदर हैं और अब वे बाहर निकल रहे हैं और जंगल में जा रहे हैं। The forest that was empty all these days, जंगल जो थे, that was जो थे, एम्प्टी खाली, ऑल these days इन सभी दिनों। अभी जंगल खाली हो चुके हैं पेड़ों से, पेड़ काटे जा चुके हैं, तो जंगल बहुत कम बचे हैं धरती पर। तो इसीलिए पोएटेस यहाँ कहना चाह रही है कि इन दिनों जंगल जो बिल्कुल खाली थे, where no bird could sit, जहां पर कोई चिड़िया नहीं बैठ सकती थी। क्यों? क्योंकि जंगल में पेड़ नहीं है, काट दिया गया है उन्हें, तो जंगल वाली जगह पर अब कोई चिड़िया बैठ ही नहीं सकती। नो इंसेक्ट हाइड, और कोई भी इंसेक्ट वहां पर नहीं छुप सकता है। No sun bury its feet in shadow, और ना ही सूरज दफन कर सकता है अपने पैरों को छाया में, क्योंकि पेड़ ही नहीं है, उनकी छाया नहीं है। The forest that was empty all these nights, जंगल जो थे खाली, एम्प्टी खाली, ऑल these nights इन सभी रातों में। पहले दिन के लिए कहा गया और अब रात कहा गया है, नाइट कहा है। Will be full of trees by morning, इन दिनों जो जंगल खाली थे भर जाएंगे, फुल ऑफ ट्रीज पेड़ों से भर जाएंगे, बाय मॉर्निंग सुबह तक।
All night the roots work, सारी रात जड़ें काम करती हैं। टू डिसएंगेज, अपने आप को छुड़ाने के लिए। एंगेज किसी बंधन में बंधना और डिसएंगेज बंधनों से अपने आप को छुटकारा दिलाना। तो डिसएंगेज अपने आप को सुलझा कर बाहर निकालने के लिए काम करती हैं। फ्रॉम the cracks, दरारों से, इन the वरांडा फ्लोर, आंगन के फर्श में से। आंगन में फर्श है, वहीं पर पेड़ भी उगे हैं, तो जो जड़ें फर्श के नीचे दबी हुई हैं वो अपने आप को, देमसेल्फ, स्वयं को दरारों के द्वारा, दरार डल जाती है फर्श में और वहां से जड़ें बाहर निकल आती हैं और जड़ें ये काम सारी रात करती हैं, अपने आप को उस बंधन से, फर्श के नीचे दबे होने से आज़ाद कराने के लिए। The leaves strain toward the glass, पत्तियां जोर लगा रही हैं, टुवर्ड्स the glass, शीशे की तरफ। Small twigs stiff with exertion, और छोटी छोटी टहनियां अकड़ गई हैं थकान से। एक्सर्शन मीन्स टायर्डनेस, थकान। Long cramped bugs shuffling under the roof, लंबे लंबे गुच्छे, बड़े बड़े गुच्छे हैं, शफलिंग उलझ रहे हैं, अंडर the roof छत के नीचे। लाइक न्यूली डिस्चार्ज पेशेंट, जैसे कि कोई नया नया मरीज अभी हॉस्पिटल से डिस्चार्ज किया गया हो, उसे छुट्टी मिली हो कि अब आपको हॉस्पिटल में नहीं रहना, अब आप आज़ादी से बाहर जा सकते हैं। हाफ डेज्ड मूविंग, और ये पेशेंट कैसे बिहेव करता है? हाफ डेज्ड, आधे चक्कर आ रहे हों, जिसे दिमाग अभी पूरी तरह काम नहीं कर रहा है, चक्कर आ रहे हों। Moving to the clinic door, और वह क्लिनिक के दरवाजे से बाहर जाने की कोशिश कर रहा है। तो लड़खड़ाते हुए, चक्कर खाते हुए, थकान से भरा हुआ एक पेशेंट की तरह ये पत्तियां, ये टहनियां अपने आप को कमरों से, घरों से आज़ाद करना चाहती हैं। अभी तक इन लाइंस में पोएट ने ये बताया है कि घरों में पेड़ पौधे लगाने का शौक मनुष्यों ने शुरू कर दिया है, जबकि पेड़ पौधों की सही जगह है जंगल, खुली जगह में, जहां पर वे अपनी डालियों को खुशी से हवा में, आसमान में जितना ऊंचा फैलाना चाहें फैला सकें, जड़ों को नेचुरल बढ़ने की जगह मिल सके। लेकिन सभी लोगों ने पेड़ों को घरों में सीमित कर लिया, बेलें लगा ली, सभी कुछ ठीक है, लेकिन ये पेड़ घरों के अंदर खुश नहीं हैं। वे भी अपनी आज़ादी चाहते हैं और पेड़ों का नेचुरल होम है फॉरेस्ट, खुली जगह, खुले मैदान, जहां पर वो अपनी आज़ादी से सूरज की धूप में बढ़ते रहें।
I sit inside, मैं अंदर बैठी हूँ। Doors open to the veranda, दरवाजे वरांडे में, आंगन में खुले हैं। राइटिंग लॉन्ग लेटर्स, और मैं लंबे लेटर्स लिख रही हूँ, बहुत बड़े बड़े लेटर्स, कुछ लिखने का काम पोएटेस कर रही है। इन विच, और इन लेटर्स में, आई स्केर्सली मेंशन, मैं मुश्किल से ही मेंशन कर पा रही हूँ, बता पा रही हूँ, the departure of the forest from the house, घर से जंगल की तरफ जाना। डिपार्चर मीन्स किसी चीज़ का चले जाना, तो पेड़ों का घर में से निकलकर जंगल की तरफ जाना मैं मुश्किल से ही लिख पा रही हूँ। The night is fresh, रात बहुत ताज़ी है, अच्छी है। The whole moon shines, पूरा चंद्रमा चमक रहा है। पूर्णिमा की रात है, चांद पूरा है, whole moon, full moon night है ये। In the sky still open, और जो आकाश अभी भी खुला है वहाँ पर पूरा चांद, फुल मून शाइन कर रहा है। The smell of leaves and lichen, smell महक पत्तियों की और काई की, still reach like a voice into the room, पत्तियों की खुशबू और काई की खुशबू, महक जो एक अलग स्मेल होती है, स्टिल रीच अभी भी पहुंच रही है, लाइक अ वॉइस एक आवाज़ की तरह, इनटू the rooms कमरे के अंदर। जैसे आवाज़ धीरे धीरे दूर तक पहुंचती है, उसी तरह से काई की खुशबू और पत्तियों की खुशबू, पेड़ों की खुशबू आवाज़ की तरह, आवाज़ के समान कमरे में पहुंचती है। My head is full of whispers, मेरा सर भरा हुआ है फुसफुसाहट से। विस्पर्स मीन्स हल्की हल्की आवाज़ें, जैसे किसी के बात करने की आवाज़ें हो धीरे धीरे। Which tomorrow will be silent, जो कल शांत हो जाएंगी। लिसन, उन्हें सुनो। The glass is breaking, शीशा टूट रहा है। The trees are stumbling forward into the night, पेड़ लड़खड़ाते हुए, स्टम्बलिंग लड़खड़ाते हुए आगे बढ़ रहे हैं रात में। Winds rush to meet them, हवा जल्दी से भाग रही है, तेज चल रही है। रश, रश मीन्स स्पीड से, तेजी से भाग रही है, टू मीट दैम उनसे मिलने के लिए। The moon is broken like a mirror, चंद्रमा टूट गया है एक शीशे की तरह। Its pieces flash now, और उसके टुकड़े अब चमक रहे हैं, इन the crown ताज में, एक मुकुट में, ऑफ the tallest okay, सबसे ऊंचे ओक के पेड़ पर। यहाँ इन लाइंस में पोएटेस ये कहना चाहती है कि धीरे धीरे पेड़ अब घरों से आज़ाद होकर जंगलों में वापस जा रहे हैं। हवा जो उनकी फ्रेंड है पेड़ों की, वो उनसे मिलना चाहती है।
मून आकाश में चटक गया है, टूट गया है पीसेस, टुकड़ों में, लेकिन रियल में कोई मून ऐसे टूटा नहीं है। चंद्रमा के ऊपर पेड़ों की शाखाएं जो दिखाई दे रही हैं, जब मून के ऊपर पेड़ों की शाखाएं, पत्तियां दिखाई दे रही हैं, तो कवि ने कल्पना की है कि मून टूट गया है, चटक गया है और उसके टुकड़े शीशे की तरह चमक रहे हैं और उस टूटे हुए चंद्रमा से क्या बन गया है, एक ताज बन गया है जिसे पहना हुआ है पेड़ों के सबसे ऊंचे वाले पेड़ ने, ओक ट्री ने। तो टॉलेस्ट कौन सा पेड़ है? ओक ट्री है टॉलेस्ट, सबसे लंबा, और उस पर ताज बन गया है चंद्रमा का। तो स्टूडेंट, यहाँ ये पोयम फिनिश होती है। I hope आपको ये पोयम हिंदी मीनिंग के साथ समझ में आई होगी। तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। Thank you so much.